हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि BEAR TRAP से आप PROFIT कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में समझेंगे कि BEAR TRAP होता क्या है, उसके बाद हम देखेंगे कि हम BEAR TRAP से खुद को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, खुद को कैसे बचा सकते हैं, और उसके बाद एट लास्ट हम तीसरे पॉइंट पे बात करेंगे कि कैसे हम BEAR TRAP से PROFIT बना सकते हैं। जनरली लोग BEAR TRAP में फंस जाते हैं और वहां पे लोगों को नुकसान होता है। तो अगर जहां पे लोग नुकसान करते हैं वहां पे आप PROFIT कर रहे हो तो क्या होगा, आपके ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल आपका बहुत ज़्यादा इंक्रीज करता हुआ दिखेगा, क्योंकि लॉस के जगह पे आप लॉस को सिर्फ अवॉइड ही नहीं कर रहे हो, वहां पे आप उसको PROFIT में कन्वर्ट कर रहे हो। तो ये चीज़ हमें सीखना बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आप मार्केट में लंबे समय तक सर्वाइव करना चाहते हो तो। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि कैसे हम BEAR TRAP को आइडेंटिफाई करते हुए, उससे बचते हुए कैसे वहां से हम PROFIT बना सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका एक्सिस बैंक का डेली चार्ट है। यहाँ पे अगर हम टाइम फ्रेम की बात करें तो इसका इस्तेमाल आप कोई भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। यहाँ पे हम डिफरेंट एग्जांपल लेंगे, डिफरेंट टाइम फ्रेम में लेंगे और इसका इस्तेमाल आप positional trading, swing trading, intraday trading, BTSC trading, सारे ट्रेडिंग में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये आपका ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के साथ साथ एक ट्रेडिंग टेक्निक भी है जो कि आपको सीखना बहुत ज़्यादा जरूरी है, जो कि आपको लॉसेस को प्रोटेक्ट करने में हेल्प करता है, लॉसेस को अवॉइड करने में हेल्प करता है और वहां से आप कैसे PROFIT जनरेट कर सकते हैं वो भी आपको सिखाता है ये। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, हम यहाँ पे BEAR TRAP से बचने की बात करें और इससे पहले भी हमने इसके ऊपर वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि कैसे आप bull trap से बचते हुए वहां से PROFIT बना सकते हैं। उसमें मैंने आपको बताया था कि bull trap होता क्या है, उससे हम कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, फिर कैसे PROFIT बना सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके हमारा वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम BEAR TRAP की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे हमें एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल आइडेंटिफाई करना होगा। तो यहाँ पे अगर हम सपोर्ट लेवल फाइंड करें, देख सकते हैं ये जो लेवल है ये हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है, यानी यहाँ पे हमें एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल डेवलप होता हुआ दिख गया। अब यहाँ पे BEAR TRAP क्या होता है, सबसे पहले हम इस कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं कि बियर यानी जो सेलर्स होते हैं उनको यहाँ पे ट्रैप किया जाता है। कैसे ट्रैप किया जाता है सेलर्स को, उस कॉन्सेप्ट को हमें समझने की जरूरत है ताकि हम आगे इस ट्रैप से खुद को बचा सकें और इस ट्रैप से कैसे PROFIT बनाना उसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे।
तो सबसे पहले देखिए ये आपका सपोर्ट लेवल है। अब प्राइस आपका ऊपर गया और यहाँ पे नीचे आया और एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल इसको ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग दिया है। तो जैसे ही रेड कैंडल इस सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग देता है तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे हमें जबरदस्त ब्रेकडाउन देखने को मिलता है। और बहुत सारे आपको यूट्यूब चैनल पे, न्यूज चैनल पे या फिर मल्टीपल सोर्सेज से आपको मिलेगा खबर कि यहाँ पे हमें ब्रेकडाउन देखने को मिला। आप सेल साइड की तरफ जाओ, अगर आप अभी सेल नहीं करते हो तो आप लेट कर दोगे और यहाँ पे जबरदस्त सेलिंग अपॉर्चुनिटी है, PROFIT बना सकते हो सेल साइड की तरफ जाके। आप जैसे यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करोगे क्या होगा, मार्केट आपका ऊपर जाने लग गया और यहाँ पे आपका क्या हुआ, यहाँ पे आपका एसएल हिट हो गया और अल्टीमेटली यहाँ पे आप ट्रैप में फंस गए। और ट्रैप में फंसने का मतलब है कि यहाँ पे आपको लॉस जरूर होगा। तो यही होता है BEAR TRAP, जहां पे आप गलत तरीके से ब्रेकडाउन को आइडेंटिफाई करते हो या फिर आपको आइडेंटिफाई करके दिया जाता है, आपको मजबूर किया जाता है कि यहाँ पे आप सेल करो। जैसे ही सेल करते हो आप ट्रैप में फंस जाते हो और आपको नुकसान होता है। तो इस तरीके के BEAR TRAP से हम कैसे बच सकते हैं, सबसे पहले वो हमें देखना है। यानी यहाँ पे जो हम ट्रैप में फंसते हैं इसको हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं, अब हम इसके ऊपर बात करेंगे, क्योंकि BEAR TRAP क्या होता है उम्मीद करते हैं इस कॉन्सेप्ट को आप यहाँ पे समझ गए होंगे। अब हम देखेंगे इससे कैसे हम खुद को बचा सकते हैं, फिर हम देखेंगे कि इससे हम कैसे PROFIT बना सकते हैं। तो एक एक पॉइंट को हमें सिस्टमैटिक समझने की जरूरत है। तो यहाँ पे अगर आपको खुद को प्रोटेक्ट करना है तो वापस से यहाँ पे हम एक सपोर्ट लेवल जनरेट कर देते हैं। यानी यहाँ पे हमने सारा कुछ पहले से जनरेट करके रखा, वो मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे ब्रेकडाउन हमें कौन कैंडल दिखा है, ये वाला रेड कैंडल हमें ब्रेकडाउन का इंडिकेशन दिया है, क्योंकि यही कैंडल इसके ऊपर ओपन हुआ है और नीचे क्लोजिंग दिया है और ये आपका स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल है। जब भी इस तरह का स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बनता है लोग जनरली कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे हमें क्या वेट करना है, यहाँ पे हमें कंफर्मेशन के लिए वेट करना। लोग जनरली कंफर्मेशन के लिए वेट नहीं करते हैं और यही रीजन है कि वो ट्रैप में फंस जाते हैं। यहाँ पे हमें ब्रेकडाउन मिला है, लेकिन हम देखेंगे कि यहाँ पे हमें फॉलो अप सेलर्स एक्टिव दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं। अगर फॉलो अप सेलर्स नहीं आते हैं तो प्राइस ज़्यादा देर तक नीचे नहीं टिक पाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल है और सपोर्ट के नीचे किसका इलाका होता है, सपोर्ट के नीचे जनरली इलाका होता है बायर्स का। और अगर बायर्स को हराना है तो सेलर्स में स्ट्रेंथ चाहिए कंटिन्यूअस लेवल पे, सिर्फ ब्रेक करके काम नहीं चलेगा। तो इसके बाद अगर हमने कंफर्मेशन के लिए वेट किया तो एक रेड कैंडल मिला, क्लोजिंग भी इसके नीचे दिया, लेकिन वो रेड कैंडल कैसा कैंडल बनाया, डोजी कैंडल, जहां पे हमें स्ट्रेंथ नहीं वीकनेस दिखा रहा है। और ये रेड कैंडल आपका गैप अप के साथ ही ओपन हुआ है, मतलब यहाँ पे थोड़े बहुत बायर्स अपना प्रेजेंस दिखा रहे हैं, यानी बायर्स यहाँ पे आपके एक्टिव होते हुए दिख रहे हैं। और एट द सेम टाइम ये कैंडल दिखा रहा है कि यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो कमजोर हो गए, मतलब सेलर्स के कमजोर होने का प्रोसेस शुरू हो गया और बायर्स अपना प्रेजेंस दिखा रहे हैं। मतलब अब यहाँ पे हमें और थोड़ा सा जो सेल साइड की तरफ हमें पोजीशंस लेना था उसको होल्ड करना पड़ेगा, उसको थोड़ा सा रोकना पड़ेगा।
अब हम यहाँ पे और कंफर्मेशन के लिए इंतजार कर रहे हैं। अगला कैंडल आपका जबरदस्त ग्रीन बन गया और ये जो ग्रीन कैंडल बना है गैप अप के साथ हुआ है, यानी जब भी गैप अप ओपन होता है तो थोड़े बहुत सेलर्स एक्टिव जरूर होते हैं, लेकिन यहाँ पे वो काम नहीं हुआ। गैप अप के बाद भी बायर्स एक्टिव दिखे और प्राइस आपका ऑल द वे ऊपर निकला है और जहां पे इसका हाई है वहीं पे क्लोजिंग दिखा है, मतलब ये पूरे का पूरा बायर्स के स्ट्रेंथ को डिनोट करता है। तो यहाँ पे जो प्रोसेस चल रहा था बायर्स एक्टिव हुए, अब यही बायर्स यहाँ पे स्ट्रांग हो चुके हैं और जो सेलर्स हैं वो काफी हद तक बहुत ज्यादा कमजोर हो गए। तो देखिए किस तरह के सिस्टमैटिक तरीके से पावर का यहाँ पे ट्रांसफर हो रहा है। तो यहाँ पे आप इस तरीके से क्या कर सकते हैं, जो आप ट्रैप में फंसते हैं इसको आप यहाँ पे अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो कमजोर हो गए और जो बायर्स हैं यहाँ पे स्ट्रांग हो गए हैं। तो इस तरह के अगर आप कंफर्मेशन के लिए वेट करोगे तो फिर आप इस ट्रैप से बच सकते हो, यानी आप BEAR trap से अपने आप को बचा सकते हो। तो अब हमने देख लिया कि BEAR trap है क्या और हम खुद को कैसे बचाएंगे। अब हमें देखना है कि यहाँ से हम PROFIT कैसे बनाएंगे। तो हमने यहाँ तक क्या समझा था कि यहाँ पे सेलर्स कमजोर हुए और बायर्स आपका स्ट्रांग हो गए। तो यहाँ पे कोई एक पॉजिटिव पैटर्न बनना चाहिए, यहाँ पे हमें कोई एक पॉजिटिव या फिर बुलिश हमें पैटर्न यहाँ पे बनना चाहिए, तभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और यहाँ से हम PROFIT बना सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम पॉजिटिव पैटर्न को आइडेंटिफाई करें, ये जो तीन कैंडल आपका बना है ये आपका क्या फॉर्म किया है, ये आपका फॉर्म किया है आपका मॉर्निंग स्टार, और मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक हमें पॉजिटिव कैंडलस्टिक है और ये हमें बाई साइड की तरफ इंडिकेशंस देता है। तो इन तीनों कैंडल में जो भी हाई है ये आपका हाईएस्ट पॉइंट है। जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकलेगा यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है वो हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। तो देखिए प्राइस यहीं पे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, तो यहीं पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और यहाँ पे जो हम बाई साइड की तरफ जा रहे हैं वो जा रहे हैं आपका 650 के करीब, यानी 660 आप ले सकते हैं। और ऑल द वे यहाँ पे अगला साइकोलॉजिकल लेवल जो हमारा होगा 700 करीब यहाँ पे हम टारगेट अपना सेट करेंगे, या नहीं तो आप देख सकते हैं जो प्रीवियस लो है आपका इस लेवल के आसपास, आप इस लेवल के आसपास अपना टारगेट भी रख सकते हैं। ये भी आपका जो टारगेट बनता हुआ दिख रहा है लगभग आपका 692 के करीब बनता हुआ दिख रहा है, यानी 700 करीब हो गया, यानी दोनों तरफ से हमें सेम टारगेट बनता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे हम ऑल द वे 32 टू 35 पॉइंट के लिए जा सकते हैं, जो कि यहाँ पे हमें 5% का रिटर्न देता हुआ दिखता है। और 5% का रिटर्न छोटा मोटा रिटर्न नहीं होता है और ये रिटर्न आपको कुछ दिनों में ही मिल रहा है, ज़्यादा आप इसके लिए इंतजार भी नहीं कर रहे हैं। तो ये आपको सफिशिएंट अमाउंट ऑफ PROFIT बना के दे रहा है। तो हमने यहाँ पे क्या देखा कि सबसे पहले BEAR trap है क्या, फिर इसको हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं, यानी यहाँ पे जो लॉस होता है उस लॉस को हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं और लॉस को अवॉइड करते हुए कैसे यहाँ पे हम PROFIT बना सकते हैं। यानी जहाँ पे मैक्सिमम लोग ट्रैप में फंसते हैं वहाँ पे हम ट्रैप से बच रहे हैं और वहाँ से हम PROFIT बना रहे हैं। इस तरीके से आप अपने ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था। और यहाँ पे हम मल्टीपल एग्जांपल ले रहे हैं। अब दूसरा एग्जांपल हम ले रहे हैं आवरली चार्ट में, ब्रिटानिया का आवरली चार्ट है। अब यहाँ पे भी अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पे भी हमने एक सपोर्ट लेवल जनरेट किया, ये आपका देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। फिर प्राइस आपका यहाँ पे नीचे साइड की तरफ आया और एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल इस सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग दिया है। और मैक्सिमम लोग यहाँ पे किसके लिए जाएंगे, ब्रेक डाउन के लिए जाएंगे। और जैसे ही आप ब्रेक डाउन के लिए जाओगे यहाँ पे आप ट्रैप में आसानी से फंस सकते हो और आपको नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पे हम कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे और जैसे इसके बाद आप कंफर्मेशन के लिए वेट करोगे तो यहाँ पे सेलर्स एक्टिव होते हुए नहीं दिखे, वापस से कौन एक्टिव हो गया, बायर्स एक्टिव हो गया और क्लोजिंग आपका इस सपोर्ट लाइन के ऊपर दे दिया, यानी वापस से इस सपोर्ट लेवल को मेंटेन कर लिया है। तो यहाँ पे हमें एक चीज देखना है कि कोई पॉजिटिव पैटर्न है या नहीं है। तो यहाँ पे अगर आपको याद होगा मैंने पैटर्न के ऊपर डिस्कस किया था, तो ये जो आपका देख सकते हैं ये रेड कैंडल है और रेड कैंडल के हाफ को ब्रेक करके ऊपर निकल गया है ये वाला ग्रीन कैंडल। तो ये आपका जो फॉर्मेशन किया है पियर्सिंग पैटर्न का फॉर्मेशन किया है, ठीक है। स्पेलिंग थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, वो आप देख लीजिएगा। ये आपका पियर्सिंग पैटर्न का फॉर्मेशन किया है जो कि एक जबरदस्त पॉजिटिव पैटर्न माना जाता है और इसके बेसिस पे हम बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। कैसे, इस तीनों पैटर्न में जो भी आपका हाईएस्ट पॉइंट है, तो यहाँ पे अगर हम पियर्सिंग पैटर्न की बात करें तो इस ग्रीन कैंडल के हाई को मार्क कर लेंगे, ये आपका हाई हो गया। जैसे प्राइस के ऊपर निकलेगा हम बाई करेंगे और इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट होगा वो एसएल के रूप में काम करेगा। तो अगला कैंडल गैप अप ओपन हुआ, यहाँ पे ओपन होते ही गैप अप ओपन होते ही हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, ये पॉइंट मेरा एसएल बन जाएगा। उसके बाद हम इस टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं। तो इस तरीके से हम यहाँ पे अच्छे खासे PROFIT के लिए जा सकते हैं और इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हो। इंट्राडे ऑप्शंस में यहाँ पे जो हमने ट्रेड इनिशिएट किया है 3610, यानी अगर आप चाहो तो ब्रिटानिया एफएनओ में अवेलेबल है, इसका आप 3600 का कॉल ऑप्शंस यहाँ पे आप बाई कर सकते हो। ऑल द वे आपको यहाँ से PROFIT मिलता हुआ दिख जाएगा। और हमने जो टारगेट अपना सेट किया था वो आपका 3763 करीब, यानी 100 पॉइंट से ऊपर का यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस है, यानी यहाँ पे भी हम लगभग 5% टू 7% का PROFIT आसानी से निकाल रहे हैं। तो देख सकते हैं हमें 5% का PROFIT इस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हुए आसानी से मिल जाता है। हम सिर्फ यहाँ पे लॉसेस को अवॉइड ही नहीं करें, उस लॉस को PROFIT में कन्वर्ट करें, ये बहुत बड़ी बात होती है। और इसका आप किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। जो लास्ट एग्जाम्पल हम ले रहे हैं वो देख सकते हैं, ले रहे हैं हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम में, जिसके बेसिस पे आप यहाँ पे इंट्राडे ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। तो आप चाहो तो इसके बेसिस पे इंट्राडे ट्रेडिंग कर लो, पोजिशनल ट्रेडिंग कर लो, फ्यूचर्स में ट्रेडिंग कर लो, फ्यूचर्स के इंट्राडे में कर लो, ऑप्शंस के इंट्राडे में कर लो, जो भी आपको सही लगता है वहां पे आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी ये देखिए आपका सपोर्ट का फॉर्मेशन किया है और यहाँ पे भी एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल इस सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे आया, नीचे क्लोजिंग दिया है। यहाँ पे हम क्या वेट करेंगे, कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे, क्योंकि यही कंफर्मेशन के लिए वेट करना हमें ट्रैप से बचाता है। और यहाँ पे अगला वापस से ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया, वापस से आपका कौन सा पैटर्न बना है, पियर्सिंग पैटर्न का फॉर्मेशन किया है, क्योंकि इस रेड कैंडल का जो हाफ है उससे काफी ऊपर यहाँ पे हमें क्लोजिंग दिखा है और ये पैटर्न कहलाता है पियर्सिंग पैटर्न। यहाँ पे हम ग्रीन कैंडल के हाई को मार्क करेंगे, इसके हाई को जैसे ब्रेक करके ऊपर निकलेगा बाई करेंगे और इसका लोएस्ट पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा। हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला है, इस लेवल के आसपास हम बाई करेंगे, ये पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा। पहला टारगेट प्राइस ये होगा। सेकंड टारगेट प्राइस की बात करें, सेकंड टारगेट प्राइस मेरा ये होगा, सेकंड टारगेट प्राइस के करीब गया, नहीं तो पहले टारगेट प्राइस को तो आसानी से हिट किया। यहाँ पे भी अगर हम बात करें PROFIT की, तो यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं इस लेवल के आसपास हम एंट्री ले रहे हैं, इससे थोड़ा सा नीचे यानी 1650 के आसपास हम एंट्री ले रहे हैं और PROFIT जो हम बुक कर रहे हैं 1680 के आसपास हम PROFIT बुक कर रहे हैं, यानी लगभग PROFIT मेरा यहाँ पे 30 पॉइंट का बनता हुआ दिख रहा है। 30 पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे 2% का PROFIT हमें इंट्राडे में मिलता हुआ दिख रहा है। तो देख सकते हैं 2% का PROFIT भी सफिशिएंट PROFIT होता है और इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी अगर ट्रेड लेते हो तो अच्छा खासा PROFIT मिलता हुआ दिखेगा, चाहे ऑप्शंस में ट्रेड लो या फिर फ्यूचर्स में ट्रेड लो या फिर आप इंट्राडे में ट्रेड लो, हर एक जगह ये आपको सफिशिएंट अमाउंट ऑफ PROFIT देता हुआ दिख जाएगा। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, हम ट्रैप से बच सकते हैं, BEAR TRAP से बचते हुए PROFIT बना सकते हैं। बस एक ही चीज ध्यान रखना है कि यहाँ पे हमें कंफर्मेशन के लिए वेट करना, वो आपको बचाएगा BEAR TRAP से। और उसके बाद हमें एक पॉजिटिव पैटर्न चाहिए तभी हम बाई करेंगे। अगर कोई पॉजिटिव पैटर्न नहीं बनता है तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे। ये भी चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।